दोस्तों आए हैं एक फार्म पे। आप लोगों के अक्सर ये सवाल रहते हैं कि बिना कैनोपी के या बिना कंक्रीट रिंग के ये लोग इतनी अच्छी कैनोपी कैसे बना लेते हैं। एक ऐसे ही फार्म पे अभी फ़िलहाल हम आए हैं वियतनाम में, जो अभी नया लगा हुआ फार्म है, करीबन छः सात महीना पुराना ये फार्म है। और यहाँ पे बिना टायर और बिना कंक्रीट रिंग के ये लोग इतने अच्छे से कैनोपी कैसे मैनेज कर रहे हैं, यही आपको दिखाने की कोशिश करते हैं। तो चलिए मैं बैक कैमरा स्टार्ट कर लेता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि कैसे ये लोग इतनी बेहतरीन कैनोपी बिना कंक्रीट और बिना रिंग के बना लेते हैं। इससे आपकी कॉस्ट तो कम होती ही होती है, करीबन तीस परसेंट आपका स्ट्रक्चर का कॉस्ट कम हो जाता है। चलिए आपको पूरा एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूँ इस वीडियो में, ताकि हम भी इस तरह की प्रैक्टिस इंडिया के अंदर कर सकें और इतना बेहतरीन काम जो ये कैनोपी बनाने में करते हैं, सेम ऐसा हम अपने इंडिया के अंदर में भी इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करें।
सब्सक्राइब कीजिए Kisan Mitra यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि हमारी आने वाली कोई भी वीडियो आप मिस ना करें।
यहाँ आप देख पा रहे होंगे ये एक सिंपल पोल लगाया हुआ है, चार फीट का ये पोल है ज़मीन से। आसपास में जो पौधे लगे हुए हैं दालचीनी के पौधे लगे हुए हैं। और देखिए यहाँ चार पत्तों को मोड़ के इन्होंने कितना बेहतरीन कैनोपी बनाया है। एक्स्ट्रा लीफ कभी भी निकलता है उसको कट कर देते हैं। मोस्टली कोशिश ये रखते हैं कि ऊपर में मैक्सिमम लीफ लेके आ जाए, यानी इस पोर्शन में सेंटर जो पार्ट है इस पोर्शन में ज़्यादा लीफ लेके आ जाए। जैसे ये हैं, ये हैं, ये हैं, इनको ये रख लेते हैं। और बाकी एडिशनल जो लीफ होते हैं, मान लीजिए पत्ते के ऊपर जिसका लोड यहाँ नहीं आ रहा उसको ये कट कर देते हैं। जैसे कि मान लीजिए एक लीफ ये है, इसके ऊपर यहाँ आता है तो इसको ये इसको तोड़ देते हैं, इसको रखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इसका लीफ, इसका लोड जो है वो इस पत्ते के ऊपर आएगा, ना कि ऊपर कैनोपी पे। उस तरह से कैनोपी नहीं बना पाएगा। यहाँ इन्होंने इसी तरह की प्रैक्टिस रखी है। बाकी हमने किसान से भी पूछा है, उन्होंने भी इस तरह की ही जानकारी हमें दी। बाकी किसान से भी मिलाने की कोशिश करेंगे कि कम्युनिकेशन गैप होता है, उनको इंग्लिश और हिंदी नहीं आती तो हम ट्रांसलेट करके पूछते हैं मोस्टली। अब यहाँ देखिए कितने सारे लीफ पहले निकले थे, इन्होंने सब इसको काट दिया। ये भी जो लीफ निकलते हैं इसको भी कट कर दिया जाता है। ये देखिए, इन्हें रखने की ज़रूरत नहीं होती। आगे से जो चलेगा उसे ये रखते हैं, इसे भी रखने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए इस तरह से ये लोग कैनोपी को मैनेज करते हैं। पूरा फार्म काफ़ी बड़ा फार्म है ये, और इसके आसपास में भी और दूसरे फार्म भी है जो काफ़ी एज में काफ़ी बड़े हैं, ये देख पा रहे होंगे आप। बाकी अभी नया लगा हुआ फार्म है और इनका मैनेजमेंट भी आप लोगों को दिखाने की कोशिश करेंगे कि ये वाटर मैनेजमेंट किस हिसाब से करते हैं।
तो बिना कंक्रीट रिंग के आप लोग भी ऐसा नहीं है कि नहीं बना सकते, बना सकते हैं। ये खाली थोड़ा सा ही है कि प्रैक्टिस करेंगे, एक दो पोल से स्टार्ट करके देखिए, बड़े स्केल में कोशिश ना करें क्योंकि आपको एक्सपीरियंस नहीं है। हम भी अगर फील्ड पे अभी जाएंगे तो अपने इंडिया में, तो वहाँ इस तरह की इम्प्लीमेंटेशन करने की कोशिश करूँगा मैं भी, और आप लोगों को टाइमली दिखाते रहेंगे कि भाई कैसे इसको मैनेज करना है। ये देखिए यहाँ एक लीफ को कैसे बैंड कर दिया जो पहले पुराना लीफ था, फिर इस लीफ पे से एक और लीफ निकला, यहाँ देख पा रहे होंगे आप, उसको भी बैंड करके देखिए नीचे लेके आ गए, यहाँ देखिए। तो इस तरह से ये मैनेज करते हैं, बांध देते हैं, सूती कपड़े से बांधते हैं। ये जो सूती कपड़ा ही है यहाँ पे, इससे बांधते हैं, कोई वायर से या उससे नहीं बांधते, क्योंकि कुछ समय के बाद में एरियल रूट निकलती है। जैसे ये एरियल रूट है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, एरियल रूट निकलती है, वो इसे पकड़ लेती है, तो ये हिलता नहीं है अपनी जगह से। और कैम्बियम लेयर बहुत मोटी बन जाती है यहाँ पे, क्योंकि एटमॉस्फेरिक कंडीशन इस हिसाब की है। बाकी मैं आपको पूरा फार्म विजिट करा देता हूँ इनका, ताकि आपको और पिक्चर क्लियर हो सके। ये प्लास्टिक की जो पाइप है आप देख पा रहे हैं, ये इन्होंने ये वाटरिंग के लिए यूज़ की है, और इनके यहाँ कोई समरसीबल नहीं है, नाले टाइप बने हुए वहाँ से ही पानी लेते हैं। और बाकी एक्सेस जो वाटर रहता है इस तरह की नालियाँ बना के रखते हैं देखिए, और इसे बाहर निकाल लेते हैं। उस साइड में मेड बनी हुई है, मेड के उस साइड में नाली बनी हुई है, वहाँ उसके अंदर ये पानी चला जाता है। दो दो लाइनों के बीच में एक एक मेड बनाई हुई है, देखिए जैसे आप देख पा रहे हैं, एक लाइन ये है, एक लाइन ये है, इन दो लाइनों के बीच में एक एक छोटी छोटी नाली नाली बनाई हुई है यहाँ पे, ये देखिए आगे तक। और फिर ये नाली वहाँ उस गड्ढा है, वहाँ पे पूरा खालनुमा एक कैनल टाइप बना हुआ है, और वो पूरा आपस में एक दूसरे से मर्ज है, इंटरकनेक्ट है, और ये पानी वहाँ से निकल जाता है और एक तालाब के अंदर इकट्ठा हो जाता है। अगर किसी किसान के पास यहाँ तालाब रहता है तो तालाब में इकट्ठा कर लेते हैं, वरना उस नाले के ज़रिए ये पानी आगे चला जाता है। तो इस हिसाब से ये लोग मैनेज करते हैं। देखिए आप कि लोग सवाल पूछते हैं कि ऐसा पॉसिबल नहीं होता, कमेंट में भी कई बार आते हैं कि कैनोपी ऐसे कैसे बना लेते हैं ये लोग। यहाँ मैं आपको पूरा फील्ड दिखाता हूँ, देखिए यहाँ एक इकलौते यही फार्म फार्मर नहीं है, सभी फार्मर ऐसे ही करते हैं इसको। ये बिना कंक्रीट रिंग के ही कैनोपी यहाँ सब बनी हुई है। चलिए मैं कुछ डेवलप हुई कैनोपी आपको दिखाता हूँ। ये तो छोटा फार्म है, जब फार्म बड़ा हो जाता है तो कैनोपी कैसे बन जाती है, चलिए ये भी आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ इस वीडियो में, क्योंकि जो डाटा हम यहाँ से लेके आ रहे हैं वो पूरा किसान भाइयों के लिए हेल्पफुल रहेगा। इसके लिए कोशिश कर रहे हैं कि कंटिन्यू वीडियो डालते रहें अपने चैनल पे, ताकि आपको इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। ये देखिए यहाँ पे कितना बेहतरीन तरीके से इन्होंने कैनोपी को मैनेज कर दिया। वही चार चार पौधे थे नीचे में, ये देखिए बहुत बढ़िया तरीके से इन्होंने मैनेज किया है इसको। ये करीबन चार से पाँच साल पुराना फार्म होगा, और ये जो फार्म आप देख रहे हैं करीबन छः से सात महीना पुराना फार्म है।
प्लास्टिक की जो पाइपें हैं ये वाटरिंग के लिए यूज़ करते हैं, फवारे के रूप में भी इसको यूज़ करते हैं ये लोग पानी छिड़काव के लिए। ये पूरी पाइपें एक दूसरे से इंटरकनेक्ट है। इंटरकनेक्ट होने के बाद फिर ये पानी कैसे पहुंचाते हैं, क्योंकि यहाँ ड्रिप तो है नहीं है, तो पानी कैसे पहुंचाते हैं मैं आपको ये दिखाता हूँ। देखिए हर एक पाइप के साथ में, हर एक लाइन के पास में इस तरह की काले रंग की ये फ्लेक्सिबल पाइप है। ये देखिए यहाँ ये कनेक्ट हो जाती है इसके साथ में, और यहाँ से आप देखेंगे ये वाल को जैसे ही खोलते हैं पानी आगे चला जाता है, और यहाँ ये फवारे की मदद से ये पानी देते हैं इसको। हर एक लाइन के बीच में एक इस तरह की पाइप यहाँ छोड़ी जाती है ताकि उस बाजू में भी पानी दिया जा सके और इस बाजू में भी। ये लाइन काफ़ी लंबी होती है, मैं आपको और लाइनें दिखा देता हूँ ताकि आपको ये पिक्चर और क्लियर हो सके। कीचड़ बहुत ज़्यादा है, पानी बारिश हुआ है तो देखिए पैर में भी बहुत कीचड़ लग गया है। ये देखिए यहाँ इस तरह से ये पाइप है, एक आपने वहाँ देखी थी लाइन और एक यहाँ देखिए, देखिए कहाँ तक गई हुई है। तो इसको दोनों साइड से ये लोग यूज़ कर लेते हैं। तो शायद आपको ये पिक्चर क्लियर हो पाई होगी। बाकी एक दिन में ये पूरा मैनेजमेंट करके समझाना तो पॉसिबल नहीं है, बाकी मैंने आपको मोटे तौर पे समझा दिया है कि चारों पत्तों को बैंड किया जाता है। बैंड करने के बाद में एक्स्ट्रा लीफ को कट कर दिया जाता है। जो इस रिंग के आसपास के लीफ होते हैं, यानी जो चार इंच का जो जो इसका पोल का जो Size है चार इंच बाई चार इंच, उसके अंदर जितना मैक्सिमम लीफ रखा जाए, जैसे ये लीफ रखेंगे, ये ये लीफ भी रखेंगे, बाकी ये दो लीफ, दो तीन लीफ है, इसको तोड़ दिया जाता है, इनको ये तोड़ देंगे, बाकी इन दोनों को ये रख लेंगे। तो इस हिसाब से ये लोग मैनेज करते हैं। जैसे अब यहाँ देखिए ये लीफ निकला था, इस लीफ के ऊपर दो लीफ और निकल गए, इसको ये नहीं रखेंगे, इसको तोड़ दिया जाता है। यहाँ ये रखेंगे इसको, यहाँ इसको रखा जाएगा। तो काफ़ी हद तक आपको समझ में आ पाया होगा। और मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। देखिए ये देखिए यहाँ लीफ निकला था, यहाँ एक लीफ निकला था, इसको हल्का सा बैंड किया, देखिए दोनों कितने लीफ लंबे हो चुके हैं। और यहाँ इसको, यहाँ देखिए इस हिसाब से मैनेज करते रहते हैं इसको। डायरेक्शन देनी होती है, अगर आप इसको ऐसे ही छोड़ देंगे वल्गर तरीके से तो फिर ये अच्छे से कैनोपी नहीं बनाएगा। अब ये Pruning करेंगे इसको, देखिए यहाँ इसको प्रून कर देंगे, इसको प्रून कर देंगे, इसको प्रून कर देंगे, यहाँ काट देंगे, यहाँ काट देंगे, ये सभी काट देंगे ये लोग। लेकिन इस लीफ को और इस लीफ को रखेंगे। और यहाँ देखिए ये लीफ है, इसको बैंड करना चालू कर दिया इन्होंने इस डायरेक्शन में, देखिए ये डायरेक्शन में बैंड करना चालू कर दिया। बहुत आसानी से बैंड हो जाता है, बोलते हैं लोग टूट जाता है, देखिए मैं खुद बैंड कर रहा हूँ इसको, नहीं टूट रहा।
अगर कच्चा लीफ रहता है उस समय पे आप बैंड करते हैं तो नहीं टूटेगा, अगर थोड़ा हार्ड हो जाएगा तो फिर वो टूटने की संभावना ज़्यादा हो जाती है। तो शायद ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। अगर इन्फॉर्मेशन हमारी पसंद आती है आपको या हमारा किया हुआ काम पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। इससे हमें मोटिवेशन मिलता है आगे इस तरह के कंटेंट आप लोगों के लिए लेके आने के लिए। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था, मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नई वीडियो में। वीडियो देखने का आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे आने वाली वीडियोज़ में हम इनके एक्सपोर्ट यूनिट, फर्टिलाइज़र की शॉप्स आपको दिखाएंगे कि क्या-क्या फर्टिलाइज़र इनका रहता है और ये लोग कैसे इंप्लीमेंट करते हैं अपने खेत के अंदर फर्टिलाइज़र। इंडिया में और वियतनाम में कंपैरिजन करके दिखाएंगे भाई हम लोग की प्रैक्टिस कैसे रहती है, ये लोग कैसे करते हैं, ताकि आपको एक पिक्चर क्लियर हो पाए कि हम कहाँ चूक रहे हैं, वहाँ वो काम हम अच्छे से कर पाएँ और इस खेती में आगे बढ़ें, ज़्यादा से ज़्यादा आउटपुट लें और इस खेती को सक्सेस बनाएं, ताकि नए किसान भी इसके साथ जुड़ें और ज़्यादा से ज़्यादा इनकम जनरेट करें। ये लोग जैसे यहाँ प्रैक्टिस रखते हैं अपने, बिना कंक्रीट रिंग के और बिना टायर के ये लोग कैनोपी बना लेते हैं। हम भी कोशिश यही करेंगे कि इंडिया के अंदर भी सेम ऐसे ही हम कैनोपी बनाएं और अपना स्ट्रक्चर में कॉस्ट कटिंग किया जाए, क्योंकि 30% जो कॉस्ट रहती है वो स्ट्रक्चर की ही रहती है। ऊपर जो रिंग रहती है उसका 30% हम काउंट करते हैं स्ट्रक्चर में, बाकी आपका पोल रहता है। तो अगर हम 30% इस चीज़ को कम कर सकें तो इसमें काफ़ी किसान भाइयों का फ़ायदा होगा, क्योंकि इनिशियल कॉस्ट बहुत ज़्यादा लग जाती है Dragon fruit में। 70% जो कॉस्ट होती है वो स्ट्रक्चर की ही होती है। अगर उसमें से 30% कम हो जाए तो काफ़ी इसमें मदद मिलेगी हमारे किसान भाइयों को Dragon fruit farming में आगे बढ़ने में।